पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया अभी रद्द नहीं हुई है, पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया को रोका गया है। नमस्कार जय हिंद साथियों, भारतीय वायुसेना की ओर से पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया के ऊपर एक RTI का जवाब आया है और उसमें उस बात का उल्लेख किया गया है कि पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया को रोका गया है और वर्तमान स्थिति पर जितनी भी एयरफोर्स में भर्तियां हो रही है वो agnipath स्कीम के तहत हो रही है। लेकिन सबसे पहले यहाँ जो युवा army exam वाले हैं वो इस बात की चर्चा शुरू कर देंगे कि army exam को लेकर तो किसी भी प्रकार की कोई RTI ना तो कोई लगा रहा है और ना ही कोई जवाब आ रहा है, ना ही कोई इसके ऊपर विश्लेषण भरी बातें सामने आ रही है। तो साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि एयरफोर्स वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो इनरोलमेंट के इंतजार में थे वो निरंतर आए दिन उनको कोई किसी भी प्रकार का गाइड नहीं कर रहा है, वो अपने स्तर के ऊपर RTI है वो फॉरवर्ड कर रहे हैं। जबकि airforce result व army exam को लेकर किसी भी प्रकार की RTI जो युवाओं की ओर से उनकी जिम्मेदारियां होती है उस तरीके से वो युवा RTI प्रेषित नहीं कर रहे हैं, ना ही किसी प्रकार की RTI का जवाब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से, एयरफोर्स, आर्मी, नेवी की ओर से मांगा जा रहा है उन युवाओं के लिए। लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि एयरफोर्स वाले जो युवा निरंतर RTI लगा रहे हैं और उन्हीं RTI का जवाब सामने आया है। यहां दो प्रकार के जवाब सामने रखे गए हैं। पहला कि अभी तक भर्ती प्रक्रिया जो एनरोलमेंट की थी टू ट्वेंटी वन का जो इंटेक बताया जा रहा है, उस भर्ती प्रक्रिया को केवल रोका गया है और साथ ही इस बात का भी जिक्र किया गया है जब युवाओं ने जानना चाहा कि भर्ती प्रक्रिया अगर रद्द होती है तो उस रद्द होने की सबसे बड़ी वजह, उसका कारण क्या है। इसके ऊपर भी एयरफोर्स ने साफ कहा है कि भर्ती रद्द होना, इसका कारण बताना, इसके ऊपर स्पष्टीकरण देना, ये सूचना के अधिकार में नहीं आता है। लेकिन साथियों, सबसे पहले वो दोनों RTI आपके साथ शेयर करते हैं और उसके बाद इसके ऊपर विश्लेषण भरी बातें आपके सामने रखते हैं। साथियों, स्क्रीन के ऊपर आपको जो RTI दिखाई दे रही है, इस पहली RTI जो 31 अगस्त 2022 की है, दरअसल ये RTI अभी बाई एड्रेस पहुंची है, बाई पोस्ट पहुंची है। तो आपको बता देता हूं कि इसमें सेकंड पेरा आपको दिखाई दे रहा है। इसमें साफ तौर पे उल्लेख किया गया है कि it is informed that process of enrolment for intake 221 and subsequent activities has been withheld. इसका मतलब आप साफ समझ सकते हैं कि उन प्रक्रियाओं को रोका गया है। And selection process for into I F in presently being done through agnipath. साफ तौर पे यहाँ agnipath का जिक्र किया गया है कि प्रेजेंट टाइम agnipath के तहत हो रही है, लेकिन विशेष तौर से अभी भी एयरफोर्स को कम से कम 100 से ज्यादा ऐसी RTI जा चुकी है। सब में एयरफोर्स ने इस RTI का किसी का भी ऐसा जवाब नहीं दिया है कि उस भर्ती प्रक्रिया को रद्द कर दिया गया है। साथ ही आपको एक और RTI स्क्रीन के ऊपर आप दिखाई दे रही है, इसमें आप अगर सेकेंड पेरा का ए पार्ट देखेंगे तो इसमें भी इस बात का उल्लेख किया गया है कि you are sought reason and clarifications with above the side of RTI applications as per section 2F of the RTI Act 2005. Reason and clarifications are not part of information. इस बात का भी आप अगर आ, सही तरीके से ट्रांसलेशन करेंगे, अगर समझेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि इंफॉर्मेशन का हिस्सा नहीं है रीजन और क्लेरिफिकेशन, मतलब कारण बताओ या फिर स्पष्टीकरण देना सूचना के अधिकार के तहत यहाँ नहीं बताया गया है। ये दोनों RTI है वो ताजा एक ही डे की RTI है और अभी ताजा RTI ये बाई पोस्ट प्राप्त हुई है और उसका जवाब हम आपके सामने रख रहे हैं। देखिए, आए दिन कुछ ना कुछ जवाब सामने आ रहे हैं, अलग-अलग तरीके की अलग-अलग बातें भी सामने आ रही है। लेकिन कुछ युवा ये सोचते हैं कि army exam को लेके तो कैंसलेशन का पहले पोर्टल के ऊपर भी ये बातें सामने आई थी, इंडियन आर्मी ने इसको लेके क्लेरिफिकेशन भी कर दिया था कि ये कैंसिल है, जबकि एयरफोर्स ने कैंसलेशन की बातें सामने नहीं रखी है। चाहे बात RTI की कर लो या फिर जिस टाइम agnipath को लॉन्च किया गया था उस समय भी एयरफोर्स के अधिकारियों ने यही कहा था कि अब जो भी एंट्रीज होगी वो agnipath के तहत होगी, लेकिन पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया के ऊपर उनका सही तरीके का क्लेरिफिकेशन नहीं आया और ना ही अभी तक RTI के जवाब में किसी भी प्रकार के कैंसलेशन की बातें सामने रखी गई है। लेकिन जानकारों का मानना है कि इसको लेके army exam वाले इस बात से चिंतित ना हो कि उनका कैंसलेशन तो हो चुका है तो इसलिए तो उनकी भर्ती प्रक्रिया रद्दीकरण में जा चुकी है, ऐसा कतई नहीं है, क्योंकि कई जानकार इस बात का दावा कर रहे हैं, इस बात का हवाला दे रहे हैं कि नोटिफिकेशन में जो चीजें रखी गई है उसी आधार के ऊपर कोर्ट में सब चीजें होने वाली है, क्योंकि मामला कोर्ट में विचाराधीन है और इसके ऊपर किसी भी प्रकार की बातें सामने बिना किसी भी प्रकार के ऐसे तथ्यों के रखना उचित नहीं है। और उनके जितने भी अगर इस बा, इनकी बातों का अगर संदर्भ निकाला जाए तो यही पता चलता है कि सारी की सारी चीजें सामने आएगी वो नोटिफिकेशन के आधार पे आएगी और जो भी आर्ग्यूमेंट्स इन फ्यूचर आने वाले हैं सामने वो भी नोटिफिकेशन के आधार पे ही रखे जाएंगे। आप इसको लेके क्या राय रखते हैं, क्या विचार रखते हैं साथियों, आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से बता सकते हैं। साथ ही आपके जो भी क्वेश्चंस है वो आप हमें इंस्टाग्राम हैंडल के माध्यम से जरूर भेजिएगा। आपकी जो भी राय है उसको हम जरूर डिस्कशन के माध्यम से जो भी चर्चा रहेगी वो आपके साथ साझा करने का प्रयास करेंगे। फिलहाल के लिए चाहेंगे आपसे इजाजत, मिलेंगे फिर सैन्य भर्ती से जुड़ी हुई ताजा सटीक विश्लेषण भरी जानकारी के साथ। Video के अंत तक बने रहे इसके लिए AD Army Point परिवार के सभी साथियों का दिल से शुक्रिया। मिलेंगे सैन्य भर्तियों से जुड़ी हुई ताजा अपडेट के साथ जल्द ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।